दोस्तों ये है हमारे पास आईटेल ए सीरीज का Latest Smartphone जिसका नाम है itel A70। ये है हमारे पास one twenty eight G B variant. इससे पहले हमने two fifty six G B variant की Unboxing करी थी दोस्तों। ये स्मार्टफोन तो आपको सात हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये का मिल रहा था, four G B RAM, two fifty six G B के इंटरनल स्टोरेज के साथ। हालांकि आपको बारह जी बी रैम मेंशन मिल रही होगी बॉक्स पर, लेकिन ये वर्चुअल रैम को ऐड करके लिखा गया है। तो आज हम Unboxing करने जा रहे हैं one twenty eight G B variant की, जो कि आपको छह हज़ार सात सौ निन्यानवे रुपये का मिल जाएगा। इसका sixty four G B variant आपको इससे सस्ता मिल जाता है। रेड कलर का ये बॉक्स आता है जहां पर आपको साइनी फॉन्ट में मॉडल नेम मेंशन मिलेगा और मोबाइल का डिजाइन भी आपको बॉक्स पर देखने को मिल जाएगा। बड़ी सी नॉच दिख रही होगी आपको, लेकिन ड्रॉप नॉच डिस्प्ले मिलती है। अगर आप इसे चार्जर से कनेक्ट करते हो या फिर नोटिफिकेशन आते हैं तब ये नॉच बड़ी हो जाती है, बिल्कुल डायनेमिक आइलैंड वाली फील आपको देगी। बैक साइड में हाईलाइट फीचर्स भी मेंशन मिलते हैं दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर display size, RAM, storage, camera detail, side fingerprint sensor, glass like design और फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी को मेंशन किया गया है। स्पेशली बारह सौ प्लस सर्विस सेंटर को भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। चलिए दोस्तों अब फटाफट से इस बॉक्स को ओपन करना शुरू करते हैं। तब तक आप भी चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस आपके लिए मैं यहाँ पर रेगुलर लाता रहता हूँ। तो चलिए फटाफट से Unboxing कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप बॉक्स ओपन करोगे तो सबसे ऊपर स्मार्टफोन ही रखा हुआ आपको नजर आएगा। इसे फिलहाल साइड रख के अंदर देखते हैं बॉक्स कंटेंट में हमें क्या क्या मिलता है। Quick start guide, user manual, cover आपको अलग ही टाइप का मिलेगा दोस्तों, बिल्कुल ब्लैक कलर का दिया गया है, काफी अच्छा कवर आपको दिया गया है, यूनिक सा काम किया है आईटेल ने यहाँ पर। नहीं तो आपको नॉर्मली सभी स्मार्टफोन में ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन के कवर देखने को मिलते हैं, लेकिन यहाँ कुछ अलग टाइप का ही कवर देखने को मिलता है। अच्छा है, यहाँ पर सौ डेढ़ सौ रुपये कवर के बच जाते हैं। इसके बाद चार्जर अडेप्टर नॉर्मल ही दिया गया है दोस्तों, जो है टेन वोल्ट का, फाइव वोल्ट टू एम्पियर की आउटपुट रेटिंग इस चार्जर से मिलती है। इसके बाद जो यूएसबी केबल दी गई है वो है type A to type C, length और क्वालिटी एवरेज ही मिलती है। इन सबको साइड करके हम आते हैं डायरेक्ट स्मार्टफोन पर। इसे हम करते हैं रैपर से आजाद और देखते हैं इसका लुक कैसा हमें देखने को मिलता है। तो फ्रंट लुक में यहाँ पर स्टिकर लगाया हुआ है, ऋतिक रोशन इसकी ब्रांडिंग कर रहे हैं और स्पेशल फीचर्स को इस स्टिकर पर मेंशन किया गया है। इसे हम रिमूव करके फ्रंट लुक देखते हैं इस स्मार्टफोन का। तो ड्रॉप नॉच डिस्प्ले आपको नजर आएगी, एज और बेजल्स कॉर्नर ऊपर से पतले पतले, नीचे चिन बहुत ज्यादा दी गई है। इसके अलावा जो बैक पैनल है वो काफी कमाल का मिल जाता है, स्टाइलिश फिनिशिंग के साथ, जिस पर लाइट का रिफ्लेक्शन भी काफी कमाल का हमें देखने को मिलता है। नीचे ऑसम की ब्रांडिंग की गई है। कैमरा मॉड्यूल आईफोन से इंस्पायर होकर बनाया गया है। दो बराबर साइज के बड़े बड़े लेंस, तीसरे लेंस में एलईडी फ्लैश लाइट को फिट किया गया है। लेंस हल्के से उठे हुए आपको नजर आएंगे। थर्टीन मेगापिक्सल का है मेन कैमरा और एआई लेंस कैमरा दिया गया है, जिसे हम सपोर्टर कैमरा भी बोल सकते हैं। फ्रंट में ड्रॉप नॉच के अंदर दिया गया है एट मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा।
राइट साइड में आपको मिलेगी पावर ऑन की, जस्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स और फिंगरप्रिंट सेंसर भी पावर ऑन की पर अटैच्ड है और यहाँ बिल्कुल फ्लैट और कॉर्नर चारों तरफ से राउंडेड मिलेंगे। ऊपर की साइड कुछ नहीं, लेफ्ट साइड में सिम ट्रे, बॉटम में 3.5 mm का audio jack, primary mic, charging jack और स्पीकर दिया गया है। सो फाइनली सारे टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करने के बाद हमारा मोबाइल फोन बूट हो चुका है। आईफोन वाली फीलिंग आ रही है मोबाइल के इंटरफेस को देख के। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले तो इसकी जो ब्राइटनेस है इसे हम 100% कर लेंगे ताकि डिस्प्ले हमें और अच्छे से देखने को मिल जाए। 480 निट्स तक की पीक ब्राइटनेस स्मार्टफोन में हमें मिल जाती है। मोबाइल को करीब से देखिए दोस्तों, डिस्प्ले में कलर्स बहुत बढ़िया मिल जाते हैं और इसका जो यूजर इंटरफेस है, स्क्रॉल अप करते ही सारे के सारे जो फोन में मौजूद एप्लीकेशन है वो यहाँ पर हमें नजर आ जाती है। कुछ प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन भी दी गई है, लेकिन कुछ ब्लोटवेयर जो एप्लीकेशन यहाँ पर आपको मौजूद मिलती है, जैसे कि ए एच ए गेम है और पाम स्टोर जैसी एप्लीकेशन, वो तो अनइंस्टॉल भी नहीं होती। हालांकि आप इनको डिसेबल जरूर कर सकते हैं और करनी भी चाहिए दोस्तों, नहीं तो ये बार बार नोटिफिकेशन भेज के आपको तंग करती हैं और बैकग्राउंड में खुद ब खुद रन करती हैं, इसीलिए इन्हें डिसेबल रखना ही ठीक रहेगा। 6.6 इंच की आपको इसमें मिलेगी H D plus I P S L C D, जिसका एस्पेक्ट रेशो है twenty to nine. Screen resolution seven twenty into sixteen twelve pixel, pixel density two sixty seven P P I की मिलती है। स्क्रीन टू बॉडी रेशो 90% का दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों इसकी सेटिंग को ओपन किया जाए तो सेटिंग का इंटरफेस कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा, जहां पर माई फोन का ऑप्शन सबसे ऊपर दिया गया है। आपको आईटेल वर्जन 13 मिलेगा, device name model name mention है, एंड्रॉइड 13 के साथ आता है ये स्मार्टफोन। इसमें नया चिपसेट, नया प्रोसेसर दिया गया है, 1.8 गीगाहर्ट्ज का ऑक्टा कोर और चिपसेट यूनिसोक T603 का दिया गया है। ये बेस्ड है 12 एनएम के फैब्रिकेशन पर। माली G57 के ग्राफिक आपको मिलते हैं, फोर जीबी रैम। दोस्तों आपने बॉक्स पर बारह जीबी रैम लिखा हुआ देखा होगा, तो रैम पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो अंदर मेम फ्यूजन का ऑप्शन आपने ऑन करना है। इसके बाद सेट वर्चुअल रैम में जाना है और यहाँ से हमें ऑप्शन मिल जाता है एट जीबी तक हम इसमें वर्चुअल रैम को बढ़ा सकते हैं, यानी कि काफी ज्यादा इसमें रैम को हम बढ़ा सकते हैं और बारह जीबी तक ले जा सकते हैं। एक सौ अट्ठाईस जीबी का मेगा स्टोरेज मिल जाता है सबसे लो प्राइस रेंज में। मात्र छह हजार सात सौ निन्यानवे रुपए में हमें इस फोन में मिल रहा है एक सौ अट्ठाईस जीबी का स्टोरेज और आप चाहो तो एक्सपेंडेबल मेमोरी को टू टेराबाइट तक भी बढ़ा सकते हैं। E M M C five point one का स्टोरेज टाइप आपको इसमें मिल जाता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो मात्र छह हजार सात सौ निन्यानवे रुपए में एक बहुत ही बढ़िया डील रहेगी अगर आपको एक अच्छा स्टोरेज वाला स्मार्टफोन चाहिए। गेमिंग के लिए नहीं बना है ये स्मार्टफोन, हालांकि गेमिंग आप चला लोगे लेकिन फोन आपका लैग करेगा, हीटिंग इशू आ जाएगा, इसीलिए नॉर्मल यूज के लिए आप परचेज करना चाहो तो कर सकते हैं। सस्ते बजट रेंज में एक बहुत ही बढ़िया स्मार्टफोन आपको मिल जाएगा।